अगर हमको हमारी लाइफ में कुछ चीज चाहिए ही चाहिए ही चाहिए, बहुत ही इंपॉर्टेंटली चाहिए वो चीज कि उसके बिना हमारा गुजारा नहीं हो पाएगा, और हम उसको मैनिफेस्ट करने में लग जाते हैं, बोलते हैं कि अच्छा आज से मैं एक नया रिचुअल चालू कर रहा हूं, मैं आज से रोज एफर्मेशन बोलूंगा, मिरर के सामने खड़े होकर एफर्मेशंस बोलूंगा, मैं रोज एफर्मेशंस लिखूंगा, मैं सिर्फ पॉजिटिव बातें करूंगा और ये सब चीजें करूंगा ताकि वो चीज मेरी लाइफ में आए। अब वो चाहे आपका पार्टनर हो, आपका घर हो, गाड़ी हो, पैसा हो, बंगला हो, जो भी चीज चाहिए आपको, आप मैनिफेस्ट करने की कोशिश करती हो क्योंकि वो आपको चाहिए ही चाहिए। अब उसमें प्रॉब्लम ये आती है कि वो चीज नहीं आ पाती। जो चीज हमको really truly deeply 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 desire करते हैं और अभी इंस्टेंटली इस मोमेंट में मुझे चाहिए, इनफैक्ट अभी भी नहीं, मुझे कल आना चाहिए था, परसों आना चाहिए था, बहुत टाइम पहले आ जानी चाहिए थी चीज, वो अभी तक नहीं आई है, तब क्या होता है, वो चीज नहीं आ पाती। ये आप ग्राफ देख रहे हो, इस ग्राफ पे आप यहां पर खड़े हो और आप बोलते हो कि मुझे वो चीज चाहिए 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 ही चाहिए, तो वो यहां पर टॉप पे खड़े होकर आप बोलते हो कि मुझे वो चीज चाहिए ही चाहिए, तो वो चीज नहीं आता या नहीं आती। तो इस चीज को अवॉइड करने के लिए हमको या तो इस तरफ आना पड़ेगा या तो इस तरफ आना पड़ेगा, ग्राफ के इस तरफ जाना पड़ेगा जहां पर वो इंपॉर्टेंस बिल्कुल भी नहीं है या हमने कभी सोचा ही नहीं उस चीज के बारे में और वो ऑटोमेटिकली आ जाती है, या फिर हम बिल्कुल उस चीज को जा, जाने दे चुके हैं, मतलब एक तरीके से let go कर चुके हैं, तब जाके वो चीज आती है। ऐसा क्यों होता है? एक बहुत ही सिंपल प्रिंसिपल है इंपॉर्टेंस का। इंपॉर्टेंस प्रिंसिपल ये कहता है कि जितना हम एक चीज को चाहते हैं हमारी लाइफ में आए, उसका ऑपोजिट होता है, क्योंकि हर एक चीज एक पेंडुलम पे चलती है, पॉजिटिव नेगेटिव पॉजिटिव नेगेटिव। अगर मैं एक पेंडुलम को उठाकर इस तरफ खींचता हूं और बोलता हूं कि मुझे ये पॉजिटिव चीज चाहिए ही चाहिए, तो अब जितना मैं उस पेंडुलम को उठाऊंगा इस तरफ, तो जितना उठाने पे उतने ही उतना ही उसको रिएक्शन मिलेगा, उतना ही वो ऑपोजिट डायरेक्शन में जाएगा। अब ये चीज हर एक चीज पे अप्लाई करती है, आप देख लेना। अगर आपको आपकी पार्टनर के साथ लड़ाई होती है और आप चाहते हो कि जैसे तैसे करके ये प्रॉब्लम अभी खत्म हो जाए और हम वापस नॉर्मल तरीके से रहने लग जाएं, तो वो चीज नहीं हो पाती पॉसिबल, क्योंकि आपने उस पेंडुलम को पूरी तरह से इस तरफ उठाया है। अगर आप चाहते हो कि वो चीज आपकी लाइफ में रियली आए, तो आपको वो जो इंपॉर्टेंस प्रिंसिपल है उसको समझना बहुत ज्यादा जरूरी है और उस इंपॉर्टेंस को बिल्कुल let go करना बहुत ज्यादा जरूरी है। इसलिए आप देखते होंगे कई बार हमारी लाइफ में वो चीजें आती है जो हम एक्सपेक्ट नहीं कर रहे थे, और वो एक्सपेक्ट क्यों नहीं कर रहे थे? क्योंकि हमारी इंपॉर्टेंस नहीं थी उस पर। जब भी कभी हम कोई चीज को एक्सपेक्ट नहीं करते और वो आ जाती है और बोलते हैं कि क्या यार, क्या मिरेकल है, ये कैसे आया, ये मैंने कब मैनिफेस्ट किया? आपने मैनिफेस्ट किया बहुत ही सिंपल तरीके से, आपने थॉट डाली यूनिवर्स में और आपने उसको छोड़ दिया और उसके बाद वो ऑटोमेटिकली आ गया। और कई बार जैसे मान लो अगर आपको कोई अपॉइंटमेंट के लिए देरी हो रही है और आपको गाड़ी की चाबी नहीं मिल रही है और आप हर किधर ढूंढ रहे हो, हर किधर आपने ढूंढ लिया, पूरा घर एक जगह कर दिया आपने, नहीं मिल रही चाबी। बट क्या होता है जब आप बैठ जाते हो, बोलते हैं कि चलो ठीक है अब मेरा अपॉइंटमेंट मिस ही हो गया है तो क्या है, अब तो मैं आराम से बैठ जाता हूं। और जैसे ही आप बैठते हो आप, आपको फील होता है कि आपकी कुर्सी पे ही रखी हुई थी चाबी, बट वो आपको दिखी नहीं पहले। क्या वो पहले चाबी नहीं थी या वो चाबी अभी एग्जिस्ट हुई है? तो उसका आंसर है हाँ, पहले चाबी नहीं थी। जिस यूनिवर्स में आप थे, जिस पैरेलल रियलिटी में आप जी रहे थे, वहां पर वो चाबी एग्जिस्ट नहीं कर रही थी। और उसके बाद आपने जब let go किया, आप एक अलग पैरेलल रियलिटी में आ गए जहां पर वो चाबी एग्जिस्ट करती है, और वहां पर एग्जिस्ट करती है जहां पर आप बिल्कुल उसको सोच नहीं कर, आप बिल्कुल उसके बारे में सोच नहीं सकते, where you least expected to be. तो ऐसे काम करती है इंपॉर्टेंस, क्योंकि आपने इंपॉर्टेंस दी थी टेबल को कि टेबल पे होनी चाहिए चाबी, या फिर मुझे चाबी अपॉइंटमेंट से पहले मिलनी चाहिए, इसलिए नहीं मिल रही थी, इसलिए टेबल पे नहीं मिली, इसलिए कुर्सी पे मिली जहां पर आप इसको लीस्ट एक्सपेक्ट कर रहे थे। आप ये हर एक चीज पे अप्लाई करके देख लो, हर एक चीज पे अप्लाई करती होगी ये इंपॉर्टेंस प्रिंसिपल। इसका मतलब क्या है कि हम मैनिफेस्ट करना छोड़ दें, कि हम सब कुछ यूनिवर्स के हाथ पे दे दें? मैं ये नहीं कह रहा। डिजायर अलग चीज होती है और एक इंटेंशन अलग चीज होता है, वांटिंग अलग चीज होती है, डिजायर अलग चीज होती है। इन तीनों चीजों में बहुत ही डिफरेंट डिफरेंट वाइब्रेशन को हम टच करते हैं। वांटिंग वाइब्रेशन वो वाली वाइब्रेशन हुई जहां पर मैं बोलता हूं मुझे ये चीज चाहिए ही चाहिए ही चाहिए। उसमें क्या होता है, मैं को अपॉइंटमेंट के लिए जाना है बट मुझे वो चाबी नहीं मिल रही और नहीं मिलेगी वो मुझे चाबी। मुझे वो हस्बैंड चाहिए मेरी लाइफ में, नहीं मिलेगा मेरी लाइफ में। मुझे वो वाइफ चाहिए मेरी लाइफ में, नहीं मिलेगा। वो पैसे चाहिए, लोन चुकाना है, नहीं मिलेगा, क्योंकि हम वांटिंग में हैं। फिर उसके बाद नेक्स्ट स्टेप आता है डिजायर का। डिजायर मतलब मान लो ये बोलते हैं कि यार मैं चाहता हूं कि मैं अपॉइंटमेंट पे टाइम पे पहुंचूं। अब सिर्फ डिजायर से पूरा काम नहीं होता। डिजायर करना खराब चीज नहीं है पहली बात तो, और सिर्फ डिजायर से काम नहीं होता। इसमें आपको तीसरा स्टेप चाहिए, तीसरा पॉइंट चाहिए, और वो है इंटेंशन का। इंटेंशन क्या होता है? Simply desire plus action. Desire plus action को हम बोलते हैं इंटेंशन। जब कोई चीज को आप इंटेंट के साथ करते हो तो वो पूरी तरीके से आपकी लाइफ में आती है। तो एक डायलॉग है मूवी का जिसमें बोलते हैं कि किसी चीज को आप पूरी शिद्दत से चाहो तो पूरी कायनात लग जाती है आपको उससे मिलाने के लिए। वो चीज ठीक है कहीं हद तक, बट उसमें एक छोटा एलिमेंट मिसिंग है और वो है एक्शन का, कि जब तक आप वो छोटे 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 एक्शन नहीं लोगे तब तक वो चीज मैनिफेस्ट नहीं होगी। और वो एक्शन कैसे लेते हैं हम? एक्टिंग एज if. हम उस तरीके से एक्ट करते हैं जहां पर हम रियली यूनिवर्स को बताते हैं कि हम उस पैरेलल रियलिटी में हैं। तो अगर मुझे वो उस अपॉइंटमेंट के लिए जाना है तो मुझे वो चाबी ढूंढने की चिंता नहीं है, और अब मुझे मेरा काम है कि मैं तैयारी करूं उस अपॉइंटमेंट के लिए, और उसके बाद मैं बोलूंगा कि यूनिवर्स चाबी कहां पर है मुझे बता दो। ऑटोमेटिकली मेरे पास इंट्यूशन आएगी कि कहां पर चाबी है, बिल्कुल काम स्टेट में होके। याद रखिए कि जितना आप अनकाम होंगे, जितना आप अपने आप को एग्रीवेट करोगे, जितना आप सोचोगे, जितना आप उस पेंडुलम को इस तरफ खींचोगे, उतना वो वायलेंट बनेगा। आपको उसको बिल्कुल काम रखना है और वो काम माइंड के साथ आप यूनिवर्स से पूछो कि कहाँ करना है मुझे, कहाँ कौन सा स्टेप लेना है, किस तरीके का इंटेंशन मुझे डालना है इस यूनिवर्स में, और उस इंटेंट के साथ आपको यूनिवर्स आउटर इंटेंशन के साथ आपको वो चीजें देंगे। अगले वीडियो में हम बात करेंगे कि कैसे इनर इंटेंशन और आउटर इंटेंशन काम करते हैं, कैसे ये दोनों जो एस्पेक्ट्स हैं बहुत ही अलग हैं एक दूसरे से, और कुछ चीजें हमारे लिए काम करती है, कुछ चीजें हमारे लिए काम नहीं करती। ऐसा क्यों होता है? तो अगले वीडियो के लिए जुड़िए, जुड़े रहिए। आ, हम फिर मिलेंगे। अगर आप मेरे चैनल पे सब्सक्राइब नहीं हो तो प्लीज़ सब्सक्राइब करिए, दोस्तों के साथ शेयर करिए और प्लीज़ लाइक करिए वीडियो को अगर आपको ये कुछ कॉन्सेप्ट्स, कॉन्सेप्ट्स समझ आए। थैंक you दोस्तों, अभी के लिए इतना ही, फिर मिलेंगे। Thank you.